तो इसका दोस्तों मैं हूँ आपके साथ तमन्ना और आप देख रहे हैं ओके क्रेड़ेटर GST, GST के पारे में हम सब जानते हैं Good Service Tax, इसके फुल फॉर्म है और हम सब जानते हैं कि GST 2017 में कितनी मशक्कतों के बाद आया था और कितनी जादा चर्चा इस पर हुई थी पिशली सरकार ने भी कोशिश की थी कि GST लाया जाए लेकिन अब BJP सरकार सेंटर में है और BJP सरकार ने 2017 में GST को लागू किया अब GST 2017 से लागू तो हो गया लेकिन अभी भी ये GST जिसकों की indirect tax भी बोलते हैं ये GST ऐसा शब्द है ऐसी टर्म है जो कई लोगों के समझ से अभी भी परे है तो आज इसे भी सररशब्दों में समझेंगे ये टेक्स तब लगता है जब हम किसी प्रोड़क्ट या सर्विस को खरीगते हैं इस तरह से GST हमारे उपर लगने वाला indirect tax है साल 2017 में इस tax को लागू किया गया इससे पहले sales tax, excise tax, service tax जैसे कई तरह के tax लिए जाते थे लेकिन अब GST के तमाम तरह के tax को शामिल कर दिया गया है इस आर्टिकल में हम GST के बारे में आपको बताएंगे क्योंकि GST एक तरह का service tax है तो जाहित तोर पर भार का हर नागरिक tax देता है और जो नागरिक tax देता है वो इससे जुड़ा हुआ है चाहे वो common man हो, चाहे वो बड़े से बड़ा entrepreneur हो लेकिन GST की मूल परिभाशा क्या है? यह अभी भी कई लोगों के समझ के परे है तो चलिए वही आपको बताते हैं GST क्या है? GST का full form है goods and service tax हिंदी में हम इसे वस्तु एवं सेवा कर कहते हैं इसके नाम से ही साफ हो जाता है कि इस tax को माल और service पर लगाया जाता है इसकी सबसे बड़ी खासित ये है कि किसी भी एक सामान पर इसका rate पूरे देश में एक जैसा होगा यानि देश के किसी भी कोने में मौचूद consumer को उस वस्तु पर एक बराबर tax चुकाना पड़ेगा दोस्तो GST पर हमने पहले भी कई सारे वीडियोज बनाए है GST पर हम आगे भी आपकी जितनी भी आशंकाए हैं वो दूर करते रहेंगे आप subscribe करना हमें नाम पुले हम बार बार ये चीज़ कहते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि जो भी viewer हमारे साथ इस program के जरीए जूटता है इस YouTube channel के जरीए जूटता है उसका हर doubt clear हो GST ने हालागी काफी कुछ आसान कर दिया है पहले कुछ गरबड़ियां थी जिसके कारण बहुत ही tax देना जो था वो एक गरबड जहाला सा लगता था क्योंकि इतने सारे tax होते थे अब पहले क्या de-marriage थी उस पर नज़ट आते हैं पुरानी विवस्ता में टैक्सों का मकरजाल बहुत गहरे तक पहला था उधारन के लिए जैसे ही माल factory से निकलता था सबसे पहले उस पर लगता था उतपाश शुल्क यानि excise duty कई बार कई सामारों पर अतेरिक्ट उतपाश शुल्क यानि additional excise duty भी लगता था यही माल अगर एक राज्य से दूसरे राज्य में जा रहा है तो राज्य में घुसते ही entry tracks लगना था इसके बाद जगा जगा चूंगी आलग से जब माल बिखने की बारी आई तो sales tax यानि wet की माल कई मामलों में purchase tax भी लगता था सामान अगर विलासिता से जुड़ा है तो luxury tax अलग से hotels या restaurants में वो सामान उपलब्द कराया जा रहा हो तो service tax अलग से मतलब ये कि consumer के हाथों में पहुँचने से पहले सामान या सेवा कई stages पर कई duties या taxes से होकर गुज़रती थी इस तरह किसी सामान या सेवा के customer के हाथों में पहुँचने तक कई चरणों में अलग-लग rate के कई tax लग जाते थे और यही वो कारण था जिसके चलते GST लाने की स्थीती बनी दरसल Indian Constitution में indirect tax संबंदी जो पुराने नियन थे उनमें वस्तों के उत्पाद्वन और सेवाओं पर tax लगाने का अधिकार Central Government को दिया गया है जबकि वस्तों की बिकरी पर tax लगाने का अधिकार State Governments को दिया गया है सब ने अपने-पने हिसाब से मियम बना डाले और श्रेनिया तै कर दी इसी चकर में एक-एक सामान पर कई-कई tax और कभी-कभी tax के ऊपर tax लगाने के हालात भी बन गए और ये अलग-लग taxis का जो गड़बर जहाला था ये सबसे ज़ादा प्रभावित करता था चोटे व्यवसाई या फिर चोटे व्यवापारियों को जो चोटी-मोटी companies में काम करते थे अब ये तमाम जो टाक्सीस थे जो ड्यूटी लगती थी इन तमाम चीजों को एक साथ कर दिया गया और जी एस्टी लगाई जाने लग पड़ी यानि कि इंडारेक टैक्स को हम कह गरे हैं इन पर इस्तिति, को दूर करने के लिए ज्यी एस्टी को ऐसे एकिगरित कानुन के रूट मिलाया ग्या है जो माल अबं सेवा दोनों के प्रोडक्शन से लेकर सेल तक पर लगाया जा सके प्रोडक्शन और सेल का ये पेच खत्म करने के लिए GST का एक आधार तै कर दिया गया जिससे ये चीज़ें काफी जादा आसान हुए इसके लिए बकाईदा टैक्स कानूनों में बदलाफ किया गया संसद में बकाईदा सभीदान संशोधन की प्रक्रिया अपनाई गई जिसके कारण GST कानून पारित होने में इतना लंबा समय लग गया अब बात करते हैं GST के मेजर फीचर्स की मैनुफेक्ट्रिंग के बजाए उब्भूग पर टैक्स GST टैक्स सेवा या बस्तू इस्तेमाल करने वाले को देरा पड़ता है हाला कि इसकी वसूली की जिम्मेदारी सामान या सर्विस देने वाले पर होती है मतलब ये कि दुकानदा जब कोई सामान देगा तो उसमें GST को अलग से लिख कर बताएगा जो भी खरीदार होगा उसे GST को मिला कर पूरा पैसा देना होगा सर्विस टैक्स के मामले में आपने ऐसा ही देखा होगा मुबाइल के बिल में साफ साफ सर्विस टैक्स अलग से लिखा होता है यह तो हम समjahते ही हैं किसकी समान को बनने में, मैनुफैक्टरिंग होने में और कईकर तक पहुचने में कई सारे पड़ाव पार करने पढ़ते हैं, कई समान बेचा जाता है, कई समान खरीदा जाता है यानि कि एक बहुत लमबी चेन है यह अब GST के नियमों के बुताविक सप्लाई चेन में हर खरी विक्री पर तैट टेक्स देना होगा तो क्या हर स्तर पर टेक्स लगने से चीजें बहुत महंगी हो जाएंगी ज़रूर महंगी हो जाती अगर टेक्स क्रेजिस सिस्टम नहीं होता इस सिस्टम में सप्लाई चेन का हर अगला खरीदार अपने से पहले वाले विक्रेता के द्वारा तियेगर टेक्स के वापस पा जाता है GST सिस्टम में आखरी स्टेज पर टेक्स लगने से पहले जहां-जहां टेक्स जमा किया गया है उसको वापस पाने की भी विवस्ता है अगर आप अंतेम या वास्तविक कंज्यूमर नहीं है और पहले कि किसी स्टेच में आपने GST जमा किया है तो ये आपके खाते में वापस हो जाएगा हर महीने GST रिटर्न भने के दौरान आप Tax Credit System के माध्यम से अपना GST एज़िस्ट करा सकते है Tax Credit System आकिर है क्या इसको अलग से हमने नीचे मैंशन किया है जरूर देखिएगा Tax पर Tax नहीं चड़ेगा अब पहले की सिस्टम में क्या होता था कि सिर्फ धेर सारे Tax ही नहीं लगते थे बलकि Tax पर Tax लगते थे क्योंकि एक या दो तरह की अलगलग बस्तूओं पर अलगलग तरह का Tax लगता था लेकि अब ऐसा नहीं है अब GST अंतिम रूप से Consumer को ही अता करना है बीच में अगर किसी ने डिपॉसित किया है तो उसका पैसा Tax Credit सिस्टम में वापस यानि Adjust हो जाता है येकिन अब सवाल आता है कि ये Tax Credit आखर मिलेगा कैसे तो चलिए ये भी आपको बताते हैं GST तो सब ने अदा किया पहले Wholesaler ने, फिर Retailer ने, फिर Consumer ने तो फिर जो पहले बताया गया कि सिर्फ Consumer GST यदा करेगा उसका क्या फंडा है आईए इसको समझते हैं दरसर Wholesaler और Retailer ने अपनी बारी में जो GST जमा किया था उसे वो आगे चल कर Tax Credit के माध्यम से सरकार से वापस पा सकता है GST का मातली रिटर्न भरते समय वो इसे अपने उपर बन रही देंदारी में एज़स्ट करा सकता है ये जो Tax के एज़स्ट होने की प्रक्रिया है इसे ही GST में Tax Credit सिस्टम नाम दिया गया है इस Tax Credit के विवस्था का फायदा बीच के स्टेजिस में आने वाले विवस्थाई तभी उठा पाएंगे जब उनके पास उन स्टेजिस पर की गई बिक्री की रसीद हो क्योंकि जो खरीदार होगा उसकी वी रसीदे सरकार के पास ओनलाइन मौजूद होगी और जिसने बीचा है उसकी भी और जब दोनों स्टर की रसीदों का मिलान होगा तब ही वीच वाले व्यवसाई को tax credit का फाइदा मिलेगा complete online system billing at each stage GST में self-monitoring काफी जादा कारगर साबित होती है self-monitoring की बात की जाए तो इसका मतलब यह है कि आपको खुद monitor करना है कि आपने कितना business किया अब इसकी जानकारी आप online रख सकते हैं कि आपने कितना व्यवसाई किया आपने कितना सामान बेचा और जिसको बेचा वो भी रसीद रखेगा और जिसने बेचा उसके पास भी रसीद होनी चाहिए और जैसा कि हमने पहले भी बताया कि ये जब दो रसीदों का बिलान होगा उसी से tax credit का फायदा मिलेगा कहीं भी सौदों का मिलान ना हुआ तो online ही गरबड़ी पकड़ी चाहेगी सौदों में GST जमा होने की जमेदारी हर स्टेज पर उपर वाले कारोबारी के होने से tax की chain नहीं तूट पाएगी क्योंकि कोई भी कारोबारी अपना tax credit का नुकसान नहीं चाहेगा पहने राजे सरकारे क्या करती थी कि हर प्रोड़क्ट पर अपने राजे में अपनी मनमर्जी से उसका tax लगा देती उसका rate भी अपनी मनमर्जी से तैय कर दिया जाता था लेकिन GST आने से ऐसन नहीं होगा GST के प्राप्धानों में या rate में किसी तरह के changes के लिए GST console बनाई गई है इसके अधेक्ष केंद्री वितमंत्री हैं और राज्यों के वितमंत्री इसके सतस्य होते हैं दोस्तों ये वीडियो तो यहीं खत्म होता है लेकिन अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि GST ने कौन-कौन से टेक्सिस को हटाया है और कौन से वर्ध के व्यापारी के लिए कौन सा GST वाइदे मन्द है आप कहीं मच जाएगा हमारे वीडियो को लगातार देखते रहेगा सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए बेल आइकॉन का बटन दबागा में बिल्कुल मठों ओकी क्रेडिट बिजनस ओकी है